क्रिश्णा राधे राधे दोस्तों आज मैं बनाऊंगी मिठे चावल मिठे चावल बनाने के लिए मैंने चीनी ले रखी है कुछ मैंने बदाम लिये हैं थोड़ा सा मैंने सूखा गोला काट लिया है थोड़ी मैंने काजू लिये हैं थोड़ी मैंने किस्मिस ले रखी है और तुछ थोड़े से थोड़े रेसे मैंने केशर के लिए रखे हैं यह मैंने और अरेंज कलर है और यह मैंने एककटोरी चावल ले रखा है तो इन सब से मैं टेस्टी साथ मिठा चावल बनाऊंगी तो बने रहे चावलों को मैं 10 मिनट धो के भीगा लूंगी देशी घी डालूंगी मैं इसमें डो चावलों के हिसाब से हमने घी डालना है मैंने तीन चम्मच बड़े चम्मच घी डाल दिया है घी को गरम होने देते हैं 2 नाइची दालदी है מैंने इस में थोड़े मैं ड्राइप उर्ट्स को भी भून लूंगी काजू डाल दिए हैं बदाम डाल दिए काजू डाल दिए हैं और यह मैं गोला भी डल दूंगी सुखा हलका हलका इनको भून लेंगे ज्यादा ड्राइपूर्स को नहीं भूनते हैं हलका हलका भूनगी मैं इसे यह देखें यह हमारे भून गया है अब मैं इसमें डालूंगी पानी अब मैं इसमें डालूंगी पानी चावलों के हिसाब से पानी डालना है यह मैं पानी डाल दिया है इसमें किसमी इसमें बाद मैं डालूंगी यह मेरे पास ओरेंज कलर का कलर है यह देखें इसे मैं घोल के इस पानी मैं डालूंगी यह मैंने कलर डाल दिया है कुछ रेशे मेरे पास केसर के हैं इनको डाल दूँगी मैं इस उबलते हुए पानी में और मैं डालूँगी एक कटरी चीनी चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए और अब हम इस पानी को अच्छी से उबलने देंगे किस्मिस को मैं ऐसे ही डाल दूँगी क्यूंकि किस्मिस भूनने के बाद उसका टेस्ट खराब होता इसलिए मैंने किस्मिस को धो लिया है और धोने के बाद मैं किस्मिस को डायरेक्ट डाल दूँगी इसमें इस तरह से ये मैंने डाल दिया है दस मिनट हमारे हो चुके है चावल मैंने धोके रखे थे दस मिनट, दस मिनट हो चुके है अब मैं इसमें चावल मिला दूँगी ये मैंने चावल मिला दिये है अब हम इसे सिमाच में पकने देंगे इस तरह से उबल रहा है अब हम इसे सीम आच में बहुत देर तक कम से कम 15 मिनाट पकेगा ये सीम आच में बनेगा बनके दयार है विल्कुल इनको जर्दा भी बोला जाता है अब बिखुल बन गया है और गैस की फ्लेम को हम ओफ कर देते हैं गैस बन कर दी है खिले खिले बने है ये देखे इस तरह से अच्छे बने है बहुत ज्यादा लाइक, सस्क्राइब, कमेंट, राधे राधे